तेलंगाना में नई सरकार के शपथ ग्रहण के बाद से सियासी पारा हाई है। AIMIM चीफ असदुद्दीन ओवैसी के छोटे भाई और चंद्रयानगुट्टा से विधायक अकबरुद्दीन ओवैसी को पहले सत्र के लिए प्रोटेम स्पीकर निर्वाचित किए जाने के बाद से BJP के विद्रोही सुर बुलंद हैं। भाजपा ने ऐलान किया है कि उसके विधायक अकबरुद्दीन ओवैसी के सामने शपथ नहीं लेंगे। इसी कड़ी में अपने बयानों के लिए अक्सर सुर्खियों में रहने वाले BJP विधायक और तेलंगाना में BJP के फायर ब्रांड नेता t raja singh ने शपथ का बायकॉट करने का फैसला लेते हुए revanthreddy पर आरोप लगाए हैं। t raja singh ने कहा कि बहुत ही दुर्भाग्य की बात है कि नई सरकार का नया कांग्रेस का मुख्यमंत्री revanthreddy के बनने के बाद उनका असली चेहरा सामने आया है। revanthreddy कहते थे कि AIMIM, BJP और BRS एक हैं। आज जनता को पता चल गया कि कौन किसके साथ है।
कांग्रेस का असली चेहरा सामने आया है। हर बार revanthreddy ये कमेंट करते थे कि BJP, MIM, BRS एक है, तो आज तेलंगाना की जनता को पता चल गया है कि कौन किसके साथ है, कौन कौन कब कहां पर मिला है। और आज अकबरुद्दीन ओवैसी को, जो कि AIMIM का विधायक है, उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया गया। तो ऐसे व्यक्ति के सामने हम शपथ नहीं लेंगे जो 15 मिनट में 100 करोड़ हिंदुओं को मारने की बात करता है।
वहीं केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने भी इसका विरोध करते हुए कहा कि वरिष्ठ विधायकों को छोड़कर अकबरुद्दीन ओवैसी को प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है। ये नियमों और विधानसभा की परंपरा के खिलाफ है। हमारी पार्टी के विधायक नियमित स्पीकर आने के बाद ही शपथ लेंगे।
भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना स्टेट ने तय किया है जो प्रोटेम स्पीकर का अपॉइंटमेंट जो अकबरुद्दीन को नियुक्त किया गया, हम खिलाफ कर रहे, प्रोटेस्ट भी कर रहे, क्योंकि सीनियर्स एमएलए है उनको छोड़कर कांग्रेस पार्टी ने मजलिस पार्टी का व्यक्ति को प्रोटेम स्पीकर का अपॉइंटमेंट करना विधानसभा का जो नियम है, परंपरा है, ये परंपरा के खिलाफ है। ये बहुत सीनियर एमएलए को अपमान भी है।
अब जरा जानते हैं कि BJP विधायक आखिर AIMIM विधायक ओवैसी को प्रोटेम स्पीकर बनाने का विरोध क्यों कर रहे हैं। दरअसल अकबरुद्दीन ओवैसी अपने विवादित बयानों के लिए जाने जाते हैं, जिसके चलते उन्हें जेल की हवा भी खानी पड़ चुकी है। 2012 में अकबरुद्दीन ओवैसी ने एक विवादित बयान दिया था कि मुसलमान 25 करोड़ हैं और हिंदू 100 करोड़, लेकिन अगर 15 मिनट के लिए देश में पुलिस हटा दी जाए तो बता दिया जाएगा कि कौन कितना ताकतवर है। वहीं हाल ही में उनका एक वीडियो सामने आया था जिसमें वो मंच से एक पुलिस वाले को धमकी देते हुए दिखाई दिए थे।
जानकारी के लिए आपको बता दें कि नई विधानसभा या नई संसद के चुने जाने पर किसी वरिष्ठ सदस्य को प्रोटेम यानी अस्थायी स्पीकर बनाया जाता है, जो सभी विधायकों या फिर सांसदों को उनके पद की शपथ दिलाता है। प्रोटेम स्पीकर स्थायी स्पीकर के चुने जाने तक काम करता है। आमतौर पर प्रोटेम स्पीकर सदन के सबसे सीनियर विधायक को बनाया जाता है। अकबरुद्दीन ओवैसी हैदराबाद की चंद्रयानगुट्टा सीट से विधायक चुनकर आए हैं, जबकि t raja singh हैदराबाद की ही गोशा महल सीट से पुनः विधायक चुने गए हैं। बहरहाल एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी के भाई अकबरुद्दीन ओवैसी की प्रोटेम स्पीकर के पद पर नियुक्ति तेलंगाना में एक बड़े राजनीतिक विवाद में बदल गई है। ऐसे में देखना होगा कि तेलंगाना के इस सियासी घटनाक्रम में आगे और क्या कुछ घटित होता है। फिलहाल के लिए इस खास खबर में अभी के लिए बस इतना ही। ये पूरी खबर आपको कैसी लगी और इस पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और देश प्रदेश और दुनिया की तमाम खबरों से लगातार रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल India Public Khabar और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।